हेलो दोस्तों, अब हम करेंगे प्रश्न नंबर चार, राजस्थान कक्षा नंबर दस की प्रश्नावली है आपकी पंद्रह पॉइंट दो। अब हमें चौथे क्वेश्चन में क्या कहा रहा है कि त्रिज्या 21 सेमी वाले वृत्त का चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण आंतरित करता है। ये क्या है आपका एक वृत्त है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या कितनी दी गई है आपको, त्रिज्या 21 सेमी, कितनी है, 21 सेमी वाले वृत्त का चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण आंतरित करता है। कितने डिग्री का कोण बनाता है, 60 डिग्री का, ठीक है। चाप की लंबाई ज्ञात करो। ये क्या होता है आपका चाप, यहां से लेकर यहां तक ये चाप है, ठीक है। चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, इस त्रिज्यखंड का हमें क्या याद करना है, क्षेत्रफल। संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल, और जीवा और डल रही है आपकी यहाँ पर, जैसे ये क्या है आपका एक वृत्त, और ये होगी इसकी त्रिज्या 21 सेमी। अब जीवा क्या होती है, ये जो चाप कटते हैं इनके कोनों को मिला दो, ये क्या होगी आपकी जीवा, और जीवा द्वारा बने गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल, इसका क्या याद करना है हमें, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो मैं एक पहले ही इसका सूत्र लिखा देता हूं, मैंने नहीं लिखाया था। इसका सूत्र होता है, जब भी आपको ये पूछे ना कि जीवा द्वारा बनाए गए लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो इसका सूत्र होता है आपका पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टा तीन सौ साठ माइनस एक बट्टा दो साइन थीटा और आर स्क्वायर, ये इसका सूत्र होता है, ठीक है। तो ये भी आप इसका सूत्र ध्यान में रखना। तो सबसे पहले तो देखो जो चीज दिया गया है उसको लिख दो। इस क्वेश्चन में हमें जो चीज दी है ना, सबसे पहले तो वो लिखो। त्रिज्या कितनी दी गई है इस, इस वृत्त की, त्रिज्या को लिखते हैं आर से, और आर हमें दिया गया है 21 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद चाप, चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण आंतरित करता है, तो कोण, कोण को किससे लिखते हैं, थीटा से, और थीटा कितना दिया गया है हमें, 60 डिग्री। सबसे पहले हमें क्या पूछा है, चाप की लंबाई, चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, चाप की लंबाई, तो लंबाई को हम किससे लिख देते हैं, एल से लिखते हैं, ठीक है। चाप की लंबाई को किससे लिखते हैं, एल से, और इसका सूत्र होता है पाई आर थीटा बट्टा एक सौ अस्सी। क्या सूत्र होता है, पाई आर थीटा बटा एक सौ अस्सी। अब देखो दोस्तों, पाई का मान कितना होता है, बाईस बट्टे सात इंटू आर, आर कितना दिया गया आपको 21, तो लिख दिया 21 इंटू थीटा, थीटा कितना है साठ, ये थीटा है, थीटा कितना है साठ बट्टा एक सौ अस्सी भी है ना साथ में, तो एक सौ अस्सी लिख दिया। अब जो चीज कट रही है उसको काट दो, जीरो से जीरो कट गया, छह का पाड़ा बोलो अठारह में छत्तियां अठारह। अब तीन के पाड़े से इक्कीस कट रहा है, तीन एकम तीन, सात तिया इक्कीस। अब सात के पाड़े से सात कट रहा है, तो बताओ चाप की लंबाई, चाप की लंबाई, लंबाई को किसे लिखते हैं एल से, और चाप की लंबाई कितनी आ गई हमारे पास बाईस सेमी। ठीक है, ये तो हो गया हमारा पहला ऑप्शन। अब करते हैं हमें दूसरा ऑप्शन। इसमें क्या पूछा है, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। ये जो त्रिज्यखंड बनता है ना चाप काटने के बाद, इस पूरे का क्या पूछा है हमें क्षेत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, सबसे पहले तो वो लिखो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र होता है आपका, जब हमारे पास लंबाई हो तो इसके लिए सिंपल सा सूत्र है एक बटा दो एल गुणा आर. ये सूत्र है आपका, चाहो तो आप वो भी सूत्र लगा सकते हो, उससे सिंपल ये होता है, ठीक है। ये लगा लोगे तो आपका एकदम आसान हो जाएगा। एक बटा दो जब आपको लंबाई आपके पास हो तो ये सूत्र लगा लो, और त्रिज्या जब आपके पास हो तो बताओ लंबाई, लंबाई कितनी अब अभी हमने निकाली थी चाप की लंबाई, लंबाई को एल से लिखते हैं और एल हमारे पास कितना है बाईस, तो बाईस लिख दिया इंटू आर, आर यानी त्रिज्या, तो इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है इक्कीस, ये रही इक्कीस, तो यहाँ पर लिख दो इक्कीस। अब जो चीज कट रही है उसको काट दो, दो से बाईस कट रहा है, ग्यारह दूना बाईस। अब ग्यारह को क्या करना है आपको इक्कीस से गुणा, ग्यारह को इक्कीस से गुणा करोगे तो कितना आएगा दो सौ इकतीस, कितना आएगा दो सौ इकतीस। और क्या निकाला है हमने क्षेत्रफल, क्षेत्रफल लिखा जाता है हमेशा वर्ग सेमी में, किसमें लिखा जाता है वर्ग सेमी में। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने का या तो जब एल दिया हो तो एक सूत्र तो ये होता है आपका एल गुणा आर, या सूत्र ये होता है आपका पाई आर सुकाय थीटा बटा तीन सौ साठ। इन दोनों का मतलब एक ही होता है जब एल दिया हो, ठीक है। अब देखो दोस्तों कौन सा निकालना है हमें, तीसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन इसमें हमें क्या पूछा है, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। जीवा, जीवा ये होती है आपकी जीवा, ठीक है, केंद्र से दूर कटने वाली को क्या कहते हैं, इस प्रकार इससे जीवा कहते हैं। और जीवा द्वारा ये जो वृत्तखंड बन रहा है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने का मैंने सूत्र पहले ही लिखा दिया है, तो क्या लिखोगे यहां पर, जीवा द्वारा बनाए गए वृत्त खंड का क्षेत्रफल। तो इसका सूत्र क्या होता है आपका, पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टा तीन सौ साठ। ठीक है, ये सूत्र मैंने पहले लिखा दिया, माइनस एक बट्टा दो साइन स्क्वायर थीटा बट्टा थीटा या आर स्क्वायर. ठीक है, अब देखो जो चीज आपको दी गई है उनको रख दो। तो देखो दोस्तों पाई का मान कितना होता है बाईस बट्टा सात इंटू आर, आर यानी त्रिज्या, त्रिज्या कितनी दी गई इक्कीस और इक्कीस के ऊपर लगा हुआ है स्क्वायर यानी कि इक्कीस को दो बार लिखना है, इंटू थीटा, थीटा कितना है हमारे पास है, थीटा है हमारे पास है साठ, तो यहाँ पर हम लिख देंगे थीटा की जगह पर साठ और बट्टे में क्या है तीन सौ साठ माइनस एक बट्टा दो इंटू साइन स्क्वायर और थीटा, थीटा कितना है साठ इंटू आर, आर कितना है इक्कीस और इक्कीस को कितनी बार लिखना है दो बार लिखना है। ठीक है, अब जो चीज कट रही है उसको काट दो। यहाँ पर देखो सातियां इक्कीस, फिर यहाँ पर जीरो से जीरो गया, छह छक्का छत्तीस, यहाँ से ये कट रहा है छह दूनी तीन दूनी छह, फिर दो से बाईस कट रहा है ग्यारह दूनी बाईस, ऊपर क्या बचा ग्यारह इंटू इक्कीस और माइनस एक बट्टा दो इंटू साइन स्क्वायर साठ। तो साइन साठ का मान कितना होता है, साइन साठ का मान होता है दोस्तों आपका, यहाँ पर स्क्वायर नहीं है, ठीक है ना, साइन साठ है सिर्फ इस सूत्र में, मैंने स्क्वायर और लगा दिया। तो साइन साठ का मान होता है आपका रूट तीन बट्टा दो इंटू इक्कीस इंटू इक्कीस। अब देखो ग्यारह को इक्कीस से गुणा करोगे तो आपका आएगा ये दो सौ इकतीस, ठीक है, फिर माइनस, फिर एक बट्टा दो इंटू रूट तीन, रूट तीन का मान, रूट तीन का मान होता है दोस्तों, हमेशा याद रखना, रूट तीन का मान होता है एक पॉइंट तिहत्तर और बट्टे में क्या है दो इंटू इक्कीस इंटू इक्कीस। इन सभी ऊपर वालों का जब आप गुणा करोगे, इधर देखना दो सौ इकतीस माइनस इन सारों का ऊपर वालों का गुणा करोगे तो ये आएगा आपका सात सौ बासठ पॉइंट तिरानवे, ठीक है, और बट्टे में क्या है दो दूनी चार, ठीक है। अब क्या करना है आपको, दो सौ इकतीस माइनस, अब सात सौ बासठ पॉइंट तिरानवे में चार का भाग दोगे तो यह आएगा आपका एक सौ नब्बे पॉइंट तिहत्तर, ठीक है। दो सौ इकतीस में से एक सौ नब्बे पॉइंट तिहत्तर घटाना है तो ये घटाओगे तो आपका आंसर आएगा चालीस पॉइंट जीरो सात जीरो चार सात वर्ग सेमी, और यही हमें इस क्वेश्चन में निकालना था। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।